हेलो माय यूट्यूब फैमिली तो कैसे हो आप सब लोग? आज हम बनाने जा रहे हैं एक बहुत ही अच्छा और tasty यूनिक सा डिश। तो बताइएगा कमेंट करके कि इस रेसिपी का क्या नाम है। तो मैंने लिया है हाफ़ के जी चिकन, जिसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, जिसको मैंने पेस्ट पूरा नहीं है मतलब क्रश किया हुआ है, ग्रेट कर लिया था मैंने ग्रेटर की मदद से। अब मैंने इसमें ऐड किया है नमक। नमक मैंने एक छोटा टेबल स्पून ऐड किया है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हंड्रेड ग्राम दही। दही को मैंने पहले फेंट लिया था, उसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। ये दही जो है वो खट्टा नहीं है। अब मैंने इसमें ऐड किया है दो बड़ा चम्मच ऑयल। अब हमें इसे मिक्स करना है। इसे मिक्स करने के लिए हम हाथों का ही यूज़ करेंगे ताकि अच्छे से जो है हमारा चिकन मैरिनेट हो जाए। पूरा हर जगह चिकन में मसाले जो हमने ऐड किए हैं वो सब लग जाए अच्छे से। तो इसे हम मिक्स करेंगे अच्छे से और फिर इसे हम रख देंगे फ्रिज में कम से कम आधे से एक घंटा। अगर आप चाहो तो ओवरनाइट के लिए रख दो तो और बेटर है, लेकिन टाइम अगर कम है तो कम रखेंगे तो भी चलता है, कोई बात नहीं। अब हम इसे साइड में रख दिए हैं फ्रिज में और हम बना रहे हैं हमारे डिश के लिए मसाले तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने लिया है एक कड़ी, एक कढ़ाई, उसमें मैंने ऐड किया है दो बड़ा चम्मच ऑयल और मैंने लिया है दो बड़े साइज़ के प्याज, जिसको मैंने बड़े बड़े साइडों में कट कर दिया है। और मैंने लिया है अदरक लहसुन, जिसको छील करके कट कर लिया है मैंने। और इन सभी चीज़ों को हम थोड़ा सा फ्राई करेंगे। और मैंने लिया है दस पंद्रह काजू, जिसको मैंने थोड़ा देर के लिए भिगा कर रख दिए थे। और इन सभी चीज़ों को हमें थोड़ा सा फ्राई करना है, ज़्यादा नहीं, इनका हमें कलर नहीं चेंज करना है, बस थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए तब तक इसे हमें कुक करना है। इस रेसिपी को बनाना जितना ही आसान है उतना ही ये खाने में tasty लगता है। तो आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा और हाँ, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि इस रेसिपी का क्या नाम है। तभी और चलिए फिर हम आगे देखते हैं। हमने जो प्याज लिया था वो थोड़ा सा सॉफ्ट हो चुका है, तो फिर मैंने इसमें ऐड किया है एक बड़े साइज़ का टमाटर और मैंने थोड़ा सा नमक डाला है ताकि टमाटर और प्याज जो है जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। अब हमें इसे थोड़ा सा सॉफ्ट करना है, मतलब ढक कर के इसे हमें कुक करना है। दो तीन मिनट तक हमें इसे कुक करना है जब टमाटर सॉफ्ट हो जाए तो बस हमारा जो है मसाला तैयार है। ये देखिए टमाटर जो है वो सॉफ्ट हो चुका है, प्याज भी पूरा अलग अलग हो चुका है। तो अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद हमें इसे इसका पेस्ट तैयार करना है। और अब हमने लिया है एक कढ़ाई, वही वाली कढ़ाई ली है जिसमें हमने प्याज और मसाले हमारे फ्राई के फ्राई किए थे। उसी में मैंने ऐड किया है चार बड़ा चम्मच ऑयल और दो बड़े चम्मच बटर और मैंने लिया है कुछ खड़े मसाले जैसे कि चार पाँच काली मिर्च, लौंग, दालचीनी, एक बड़ी इलायची, दो तेज़पत्ता। इसे हमें थोड़ा सा तीस सेकंड तक ऑयल में थोड़ा सा फ्राई करना है ताकि जो है इनका फ्लेवर हमारे ऑयल में उतर जाए। और हमने जो मसाला तैयार किया था पहले, जिनका हमने पेस्ट बनाया है, उन मसालों को हम इसमें ऐड कर देंगे।
पूरा अच्छे से हमें मसालों को इसमें ऐड कर देना है और इसे हमें मिक्स करना है। और गैस की फ्लेम को हम लो टू मीडियम रखेंगे। और अब मैंने इसमें ऐड किया है मिर्ची पाउडर। इसमें कश्मीरी और तीखी दोनों है तो इसलिए मैंने डेढ़ चम्मच ऐड किया। आप चाहो तो कम या ज़्यादा कर सकते हो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। और मैंने लिया है आधा चम्मच हल्दी। और इन सभी चीज़ों को हमें एक साथ मिक्स करना है अच्छे से। ये देखिए, अभी से ये दिखने में कितना अच्छा दिख रहा है। और बनने के बाद तो खैर आप पूछिए ही मत। तो इसे हम ढक कर के कुक करने देंगे तीन से चार मिनट लो टू मीडियम फ्लेम पर, या फिर जब तक ऑयल नहीं छोड़ता इसमें। और हमारा जो चिकन है अच्छे से मैरिनेट हो चुका है, फ्रिज से हमने निकाल लिया है और गैस पे चढ़ा दिया है। अब हमें इसे कुक करना है, यानी कि इसको अलग से फ्राई करना है। और जब भी आप इसे गैस पे रखोगे ना तो इसमें से पानी निकलेगा और ये ऑटोमेटिक कुक हो जाएगा। जो इसका पानी रिलीज़ होता है उसी से, ये देखिए पानी इसमें इतना सारा आ भी चुका है। और मैरिनेट करते वक्त उसमें मैंने हरी मिर्च नहीं डाली थी तो बाद में मैंने ऐड कर दिया, आप उसी टाइम ऐड कर दीजिएगा। और ये देखिए हमारा मसाला ऑयल रिलीज़ करना शुरू स्टार्ट हो चुका है। मसालों में से इसे बीच बीच में चलाते रहेंगे और तीन से चार मिनट तक हम इन मसालों को भूनेंगे। एक तरफ मैंने मसाला भूनना स्टार्ट किया और दूसरी साइड पर मैंने चिकन को फ्राई करना स्टार्ट कर दिया, तो इसीलिए मेरा काम इजी हो गया। आप भी इसी तरीके से करो। ये देखिए चिकन भी भुन चुका है और मैंने थोड़ा सा इस पर डॉट्स आने तक इसे हम मैंने कुक किया है। जब इसका पानी रिलीज़ हो गया तो इसे मैंने ऐसे ही गैस पे छोड़ दिया। थोड़ा सा चला चला के इसके मैंने लाल कर लिया है। और एक तरफ हमारा चिकन रेडी हुआ और दूसरी तरफ हमारा मसाला। अब हम इन मसालों में ही चिकन को ऐड करेंगे। ये देखिए, अगर आप इन फ्राई चिकन को भी खाएंगे ना तो भी ये खाने में tasty लगता है। मेरे घर में तो ऐसे ही दो तीन पीस ख़त्म हो चुका था, बच्चे लोग खा लिए थे। तो मैंने जो बचा हुआ था उन सभी चीज़ों को इसमें डाल दिया और उसी के साथ जो मसाला जो है फ्राई हो चुका था वो भी मैंने इसमें ऐड कर दिया। अब हमें इसे मिक्स करना है अच्छे से। हम इन सभी दोनों चीज़ों को एक साथ मिक्स करेंगे। इसे हमें और नहीं भूनना है, बस तो मिक्स करना है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे एक बड़ा चम्मच गरम मसाला। और मिर्ची थोड़ा सा कम लग रहा था मुझे तो मैंने आधा चम्मच और डाला, क्योंकि मेरी जो मिर्ची है वो कश्मीरी और तीखी वाली दोनों एक साथ मिक्स है। तो मैंने दो बड़ा चम्मच लिया था, मतलब जो खाने की चम्मच होती है मीडियम चम्मच, उसी से मैंने दो चम्मच लिया था। और मैंने मिक्स कर दिया मिर्ची और गरम मसाले को। और मैंने लिया है पानी एक गिलास। और अब हम इन पानी के साथ मसाले और चिकन को सब एक साथ मिक्स करेंगे। गैस के फ्लेम हमें लो टू मीडियम भी रखना है, हाई टू मीडियम रखना है। लो टू मीडियम पे मसाला भुनना है और अब बाकी आगे का जो कुकिंग होगा हमारा हाई टू मीडियम रहेगा। पानी थोड़ा सा कम लग रहा था मुझे तो मैंने इसमें आधा गिलास पानी और ऐड किया। और फिर से हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है।
ये देखिए, अब हम इसे मिक्स करने के बाद इसमें ऐड करेंगे जो है नमक। नमक मैंने चिकन में ऐड किया था, अब मैं मसालों के लिए नमक ऐड कर रही हूँ। इसमें नमक दो बार ऐड होता है तो आप ध्यान रख के नमक डालिएगा इसमें। अब हमारी रेसिपी जो है वो रेडी हो चुकी है। तो इसमें हम बहुत ही एक ज़रूरी सामान डालेंगे जो इस चिकन को और भी हाई लेवल पर लेके जाएगा, और वो है कसूरी मेथी। एक बड़ा चम्मच यानी कि एक मुट्ठी भर के मैंने इसमें डाला है कसूरी मेथी, थोड़ा सा क्रश करके डाला है और एक पाउच टोमेटो केचप डाला है मैंने। अच्छे से इस पाउच को खाली किया है पूरी तरीके से, थोड़ा भी मैंने उसमें बचाया नहीं है। और इस इन दोनों चीज़ों को हमारे चिकन ग्रेवी के साथ में मिक्स कर देंगे चला करके, और मीडियम फ्लेम पर ही हम इसे दो से तीन मिनट और कुक करेंगे, या फिर जब तक ऑयल रिलीज़ ना हो जाता साइड साइड से। और फिर बस उसके बाद जो है हमारी डिश तैयार है खाने के लिए। तो आप ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके इसका नेम हमें ज़रूर बताइएगा। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है और ये खाने में बहुत ही tasty है। आप ग्रेवी अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो। देखिए फ्रेंड्स, बस हमारी ये डिश जो है तैयार है। अब हम इसे गार्निश किए हैं बारीक कटे हुए हरे धनिए के साथ। अब इन धनिए के साथ भी इसे हम मिक्स कर देंगे ताकि जो है धनिए का फ्लेवर भी आ जाए इसमें और ये और tasty हो जाए। और बस हमारा जो चिकन है वो रेडी है। अब हम निकाल लेते हैं इसे, और आप चाहो तो इसे राइस के साथ खाओ। ये ज़ीरा राइस के साथ बहुत ही बेस्ट लगता है, आप ट्राई करना। ज़ीरा राइस की वीडियो मेरे चैनल पर पहले ही अपलोड है, बहुत पहले, तो वो वाली वीडियो भी आप ज़रूर देखना। और ये लीजिए हमारा जो है चिकन बन के तैयार है। इसे मैंने गार्निश किया है थोड़ा सा हरा धनिया और बटर के साथ। तो जाइए आप भी बनाइए और ट्राई कीजिए, और रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब।